Hello friends, welcome to pihuacademy. आज हम पढ़ने जा रहे हैं कबीरदास की साखी का दोहा। स्टार्ट करते हैं। चिंता तौ हरि नांउ की और ना चिंता दास, जे कछु चितवे राम बिन सोई काल की पास। आज हम इसमें संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और विशेषताएं पढ़ेंगे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। स्टार्ट करते हैं संदर्भ। प्रस्तुत दोहा डॉक्टर मानवेंद्र पाठक द्वारा संपादित प्राचीन एवं भक्तिकालीन काव्य के कबीरदास की साखी से अवतरित है। इसके रचयिता भक्तिकाल की निर्गुण धारा की ज्ञानमार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि कबीरदास जी हैं। मैं आपको संदर्भ लिखना सिखाती हूँ। सबसे पहले इसमें बुक का नाम लिखेंगे आप, प्राचीन एवं भक्तिकालीन काव्य। उसके रचयिता का नाम लिख देंगे डॉक्टर मानवेंद्र पाठक। जिसका दोहा है उसका नाम लिख देंगे कबीरदास और उसकी उसकी रचना का नाम लिख देंगे साखी। इस तरीके से आपका संदर्भ तैयार हो जाएगा। अब हम प्रसंग देख लेते हैं। प्रसंग में आप जो दोहा होता है उसकी व्याख्या की कुछ मेन लाइंस प्रसंग में लिखी जाती हैं कि इस दोहे में क्या बताया गया है। इस दोहे में देख लेते हैं क्या बताते बताया है। कबीरदास जी कह रहे हैं कि ईश्वर के नाम का स्मरण करने के अतिरिक्त किसी संसारिक विषय का चिंतन बंधन में डालने वाला है। उन्होंने ये बताया है इसमें कि अगर आप ईश्वर का स्मरण नहीं करते हैं तो आप संसार के मोह जाल में फंस जाएंगे। व्याख्या देख लेते हैं। व्याख्या में पहले हम दोहा पढ़ेंगे फिर व्याख्या देखेंगे। चिंता तौ हरि नांउ की और ना चिंता दास, अर्थात कबीरदास जी कहते हैं कि उन्हें केवल प्रभु के नाम का स्मरण करते रहना की चिंता है और कोई अन्य संसारिक चिंतन वह नहीं करते। अर्थात उन्हें सदा यही चिंता रहती है कि वह कहीं प्रभु के नाम का स्मरण भूल ना जाएं। वो कहते हैं कि अगर प्रभु का स्मरण नहीं करोगे तो आप लोग संसारिक मोह में फंस जाओगे, इसलिए उन्हें यही चिंता रहती है कि वो प्रभु के नाम का स्मरण भूल ना जाएं। जे कछु चितवे राम बिन सोई काल की पास, अर्थात हरि नाम, हरि नाम से मतलब है इनका सदगुरु, जो इन्हें ईश्वर से मिलाएंगे। हरि नाम के अतिरिक्त जब व्यक्ति किसी सांसारिक विषय का चिंतन करने लगता है तो उसका काल के जाल में फंसना अर्थात जन्म मृत्यु के चक्र में जाना निश्चित है। उन्होंने यही बताया है कि अगर आप हरि नाम का जाप नहीं करते हैं, उन्हें याद नहीं करते हैं, उनके नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आप सांसारिक मोह के जाल में फंस जाएंगे, अर्थात जन्म मृत्यु के चक्र में फंस जाएंगे। विशेषताएं देख लेते हैं आप इस दोहे की। विशेषताएं, विशेषताओं में मैं बता दूं आपको, सबसे पहले काव्य सौंदर्य लिखना होता है, उसके बाद भाव सौंदर्य लिखना होता है। काव्य सौंदर्य में हम लिखते हैं रस, छंद, अलंकार, गुण, भाषा, शैली और शब्द शक्ति। इस दोहे में रस है शांत, छंद दोहा, अलंकार उपमा, गुण प्रसाद, भाषा सधुक्कड़ी। सधुक्कड़ी को पंचमेल खिचड़ी के नाम से भी जाना जाता है। शैली उपदेशात्मक तथा भावात्मक, शब्द शक्ति लक्षणा। अब हम भाव सौंदर्य देख लेते हैं। भाव सौंदर्य, भाव सौंदर्य में व्याख्या में जो बताया गया है उसी की कुछ main lines point by point करके हम लिख देते हैं। कबीरदास जी ने यहाँ सांसारिक बंधनों से मुक्त होने के लिए प्रभु के नाम का चिंतन ही एकमात्र उपाय बताया है। उन्होंने इस दोहे में यही बताया है कि आप संसार के मुंह में ना फंसें और प्रभु के नाम का जाप करें। सेकंड पॉइंट, कबीरदास जी ने यहाँ हरि नाम का स्मरण करने को कहा है। उन्होंने यही कहा है कि आप गुरु का पालन करें, गुरु के नाम का जाप करें, गुरु के नीचे रहें, गुरु ही आपको ईश्वर तक पहुँचाने में हेल्प करेंगे, मतलब कि ईश्वर से मिलाने में आपकी सहायता करेंगे। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thanks for watching.